सतगुरु को प्रणाम, जय श्री श्याम। आज मैं आपको जो भगवान श्री कृष्ण Uddhav Ji को उपदेश दे रहे हैं उसके अंदर जब Uddhav Ji उनसे पूछते हैं कि GyanYog, KarmaYog और BhaktiYog क्या होता है, तो भगवान श्री कृष्ण उसके बारे में क्या कहते हैं वो आज मैं आपको बताऊंगी कि BhaktiYog कौन लोग जो हैं वो BhaktiYog के द्वारा भगवान को प्राप्त कर सकते हैं, कौन GyanYog के द्वारा और कौन KarmaYog के द्वारा भगवान को प्राप्त कर सकते हैं, ये आज मैं आपको बताऊंगी। साथ ही बताऊंगी KriyaYog। KriyaYog क्या होते हैं कि भगवान को पूजने का तरीका क्या होता है। भगवान ये भी अपने आप स्वयं बताते हैं कि कौन सी मूर्ति में भगवान को किस तरीके से पूजा जाता है। म-, मतलब जैसे मिट्टी की मूर्ति अगर भगवान के बनाई जाए तो उसका पूजन कैसे होगा, तस्वीर है तो उसका पूजन कैसे होगा। तो इस तरह से भगवान सब मूर्ति के पूजन के अंदर किस प्रकार भगवान को पूजा जाता है भगवान ये साथ में बताएंगे। और साथ में ये बताएंगे कि गुण और दो-, दोष जो हैं उनकी व्यवस्था क्या होती है, शुद्ध और अशुद्ध क्या होता है। मतलब भगवान की नज़र में गुण दोष अलग हैं, शुद्ध अशुद्ध चीज़ अलग है। एक ही चीज़ होती है जो एक समय पर शुद्ध होती है मगर वही चीज़ दूसरे समय पर अशुद्ध भी मानी जा सकती है। तो आज भगवान ये सब कैसे बता रहे हैं Uddhav Ji को, आज हम इसके बारे में बात करेंगे। और साथ में विष्णु कोश के अंदर आज मैं आपको बताऊंगी कि हम सब जानते हैं कि ऋषभ देव जो थे वो, अ, भगवान के एक अवतार हैं। इसी प्रकार एक यज्ञ पुरुष भी हुए थे, वो भी भगवान के अवतार थे। तो ये ऋषभ देव कौन से वंश में हुए थे और यज्ञ पुरुष कौन से वंश में हुए थे, आज मैं विष्णु कोश में आपको मैं ये बताने जा रही हूँ। तो मैं शुरू करती हूँ। भगवान कहते हैं Uddhav Ji, मेरी प्राप्ति के तीन मार्ग हैं, BhaktiYog, GyanYog और KarmaYog. जो लोग कर्मों तथा उनके फलों से अपने मन को हटा चुके हैं, मतलब ध्यान से सुनिएगा, जो लोग कर्मों तथा उनके फलों से अपने मन को हटा चुके हैं अर्थात विरक्त हो गए हैं, वे GyanYog के अधिकारी हैं। जिनके चित्त में कर्मों और उनके फलों से वैराग्य नहीं हुआ है, वे सकाम व्यक्ति KarmaYog के अधिकारी हैं। और जो पुरुष ना तो अत्यंत विरक्त हुए हैं और ना अत्यंत आसक्त ही हैं तथा किसी पूर्व जन्म के शुभ कर्मों के कारण मेरे में उनकी श्रद्धा हो गई है, वह BhaktiYog के अधिकारी हैं। कर्मयोगी को इस जगत में तब तक कर्म करना चाहिए जब तक उनसे प्राप्त सुखों से उसको वैराग्य ना हो जाए तथा मेरी लीला कथा के श्रवण कीर्तन में श्रद्धा ना हो जाए।
इस प्रकार अपने वर्ण और आश्रम के अनुकूल धर्म में स्थित रहकर बिना किसी आशा और कामना के मेरी आराधना करता रहे और कर्म करते हुए भी उसमें आसक्त ना रहे तो उसे स्वर्ग या नरक में नहीं जाना पड़ता। वह मनुष्य शरीर बहुत ही दुर्लभ है। स्वर्ग और नरक दोनों ही लोकों में रहने वाले जीव इसकी अभिलाषा करते हैं। यद्यपि यह मनुष्य शरीर है तो मृत्युग्रस्त ही, परंतु इसके द्वारा परमात्मा की प्राप्ति की जा सकती है। यह शरीर एक वृक्ष है, इसमें घोंसला बनाकर जीव रूपी पक्षी निवास करता है। इसे यमराज के दूत हर क्षण काट रहे हैं। जैसे पक्षी कटते हुए वृक्ष को छोड़कर उड़ जाता है, वैसे ही जीव को इस शरीर से मोह छोड़कर मोक्ष का भागी बन जाना चाहिए। यह मनुष्य शरीर जो कि बहुत दुर्लभ है, संसार सागर से पार जाने के लिए एक सुदृढ़ नौका के समान है और मेरे स्मरण मात्र से ही मैं अनुकूल वायु के रूप में इसे लक्ष्य की ओर बढ़ाने लगता हूँ। मेरा ध्यान करते समय यदि मन चंचल होकर इधर-उधर भटकने लगे, तब झटपट बड़ी सावधानी से उसे समझा बुझाकर अपने वश में कर लेना चाहिए। इस अभ्यास से मन बहुत शीघ्र अपने चंचलता छोड़कर परमात्मा का चिंतन करने लगता है। जो साधक समस्त कर्मों से विरक्त हो, मेरी लीला कथा सुनता हो तथा यह भी जानता हो कि सभी भोग वासनाएं दुख रूप ही हैं, फिर भी उसको छोड़ ना सक रहा हो, तो उसे चाहिए कि उन भोगों को तो भोग ले, परंतु हृदय में दुखजनक ही माने व उनकी निंदा ही करे और उन्हें भोगना अपना दुर्भाग्य ही समझे। साथ ही इस दुविधा को छुटकारा पाने के लिए श्रद्धा, दृढ़ विश्वास और प्रेम से मेरा भजन करे। इस प्रकार करने से मैं उसके हृदय में आ बैठता हूँ और मेरे, मेरे विराजते ही उसके हृदय की सारी वासनाएं नष्ट हो जाती हैं और वे मेरे परम कल्याण स्वरूप धाम को प्राप्त हो जाते हैं। अब भगवान KriyaYog के बारे में बता रहे हैं। तो Uddhav Ji भगवान से पूछते हैं कि भगवान, देवऋषि नारद, भगवान व्यासदेव और आचार्य बृहस्पति आदि बड़े-बड़े ऋषि मुनि यह बात बार-बार कहते हैं कि KriyaYog के द्वारा आपकी आराधना ही मनुष्य के परम कल्याण का साधन है। आज का अभी वाला जो है, आप इसको ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि इसमें भगवान बता रहे हैं कि पूजन किस तरीके से किया जाता है ना। क्रिया, क्योंकि कर्म योग और KriyaYog मतलब काफ़ी एक दूसरे के अंदर समाये हुए हैं। कर्म योग मतलब कर्म करना और क्रिया का मतलब भी कर्म करना है। तो KriyaYog भगवान बता रहे हैं, KriyaYog में भगवान का पूजन कैसे करा जाता है।
यह KriyaYog पहले पहल आपके मुखान्वित से ही निकला था। Uddhav Ji बता रहे हैं, कह रहे हैं भगवान से कि यह KriyaYog जो है आप पहले पहल आपके मुखान्वित से ही निकला था। आपसे ही ग्रहण करके इसे ब्रह्मा जी ने अपने पुत्र भृगु आदि महर्षियों को और भगवान शंकर ने पार्वती जी को उपदेश दिया था। यह KriyaYog ब्राह्मण, क्षत्रिय, ब्रह्मचारी, गृहस्थ, स्त्री और शूद्रादि के लिए भी सबसे श्रेष्ठ साधन की पद्धति है। आप कृपा करके इसकी विधि बतलाइए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, Uddhav Ji, कर्म कांड का इतना विस्तार है कि उसकी कोई सीमा नहीं है, इसलिए मैं थोड़े में ही विधि पूर्वक इसका वर्णन करता हूँ। मेरी पूजा की तीन विधियाँ हैं, वैदिक, तांत्रिक और मिश्रित। इन तीनों में से मेरे भक्तों को जो भी अपने अनुकूल जान पड़े उसी विधि से मेरी आराधना करनी चाहिए। उपासक को स्नान करके श्रद्धा और भक्ति के साथ पूजा सामग्री इकट्ठी करनी चाहिए। मेरी मूर्ति आठ प्रकार की होती है, पत्थर की, लकड़ी की, धातु की, मिट्टी और चंदन आदि की, चित्रमयी, बालुकामयी, मनोमयी और मणिमयी। बालुकामयी मूर्ति प्रतिमा में तो आवाहन और विसर्जन प्रतिदिन करना चाहिए। मिट्टी, चंदन और चित्रमयी प्रतिमाओं को स्नान ना करावें, केवल मार्जन कर दें, परंतु और सबको स्नान कराना चाहिए। बालुकामयी मूर्ति अर्थात मिट्टी की वेदी में पूजा करनी हो तो मंत्रों के द्वारा, अग्नि में पूजा करनी हो तो धृत मिश्रित हवन सामग्री से आहुति देनी चाहिए। सूर्य को प्रतीक मानकर पूजा करनी हो तो जल में तर्पण द्वारा पूजा करें। स्नान, श्रृंगार आदि तो धातु की मूर्तियों में ही संभव हैं, परंतु जो निष्काम भक्त वह तो भावना मात्र से ही हृदय में मेरी पूजा कर सकता है। जब मुझे कोई भक्त हार्दिक श्रद्धा से जल भी चढ़ाता है तब मैं उसे बड़े प्रेम से स्वीकार करता हूँ। तब गंध, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य आदि वस्तुओं के समर्पण से तो कहना ही क्या है। उसके बाद उपासक को पूर्व या उत्तर की ओर मुंह करके पवित्रता से कुशों के आसन पर बैठकर मूर्ति पर जल चढ़ाना चाहिए और गंध पुष्पादि को चढ़ाना चाहिए।
और अपने हृदय में मेरा वह ध्यान करे। फिर मंत्रों द्वारा मेरी पूजा करे। उपासक श्रद्धा के साथ मुझे चंदन, धूप, अक्षत, धूप, दीप आदि समर्पित करे। यदि हो सके तो गुड़, खीर, धृत, पूरी, पुए, लड्डू, हलवा, दही और दाल आदि विविध व्यंजनों का भोग लगावे। अग्नि में मेरे स्वरूप की पूजा करके नमस्कार करे और ओम नमो नारायणाय का जप करे। मेरी लीलाओं को गावे। संसार के रगड़े झगड़ों को भूलकर मुझ में तन्मय हो जाए। अपना सिर मेरे चरणों में रख दे और मेरे चरण पकड़कर कहे, भगवान मैं इस संसार सागर में डूब रहा हूँ, प्रभु आप मेरी रक्षा कीजिए। Uddhav Ji जो इस प्रकार मेरी पूजा करता है वह इस लोक और परलोक में मुझसे अभिष्ट सिद्धि प्राप्त करता है। उपासक अपनी श्रद्धा से मेरे विग्रह मूर्ति को दातुन करावे, उपटन लगावे, पंचामृत आदि से स्नान कराए, सुगंधित पदार्थों का लेप करे, दर्पण दिखाए, भोग लगाए और शक्ति हो तो पर्वों पर नाचने गाने आदि का भी प्रबंध करे। यदि शक्ति हो तो उपासक मंदिर बनवाए, बगीचे लगवाए और बड़े-बड़े उत्सवों की व्यवस्था करे। जो मनुष्य अपने खेत, गांव, नगर, बाजार मेरी पूजा लगातार चलने के लिए समर्पित कर देते हैं, उन्हें मेरे समान ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। मेरी मूर्ति की प्रतिष्ठा करने से पृथ्वी का एक छत्र राज्य, मंदिर निर्माण से त्रिलोकी का राज्य, पूजा आदि की व्यवस्था करने से ब्रह्मलोक की प्राप्ति होती है। जो निष्काम भाव से मुझे पूजता है वह स्वयं मुझे प्राप्त कर लेता है। जो अपनी दी हुई या दूसरों की दी हुई ब्राह्मण की जीविका या देवताओं मंदिरों में दिया गया दान हरण कर लेता है, वह करोड़ों वर्षों तक विष्ठा का कीड़ा हो जाता है। और जो लोग ऐसे कर्मों को करने वालों को सहायक होते हैं, वे भी ऐसे ही फल के भागीदार बन जाते हैं। अब भगवान गुण और दोष की व्यवस्था बता रहे हैं कि शुद्ध और अशुद्ध किस तरह से निर्धारित होता है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, प्रिय उद्धव, अपने अपने अधिकार के अनुसार धर्म में दृढ़ निष्ठा रखना ही गुण कहा जाता है और इसके विपरीत चेष्टा करना ही दोष है। यानी गुण व दोष की व्यवस्था अधिकार के अनुसार की जाती है, किसी वस्तु के अनुसार नहीं।
वस्तुओं के समान होने पर भी उनकी शुद्धि अशुद्धि, गुण दोष का मैंने जो विधान किया है वह इसलिए कि उसके द्वारा समाज का व्यवहार ठीक ठीक चल सके और अपने व्यक्तिगत जीवन में भी सुविधा हो। पृथ्वी, जल, वायु, आकाश और तेज ये ब्रह्मा जी से लेकर सभी प्राणियों के मूल कारण हैं। इस तरह से ये शरीर की दृष्टि से तो समान हैं, सबका आत्मा भी एक ही है। फिर भी वेदों में इनके वर्ण आदि अलग-अलग करे गए हैं ताकि ये अपने धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष को प्राप्त कर सकें। देश, काल, फल, अधिकारी आदि वस्तुओं के गुण दोष आदि का विधान भी मैंने इसलिए किया है। मतलब आप ये ध्यान से सुनिएगा कि भगवान खुद ने जो हम कई चीज़ों के अंदर हम लोग सोचते हैं कि पता नहीं ये सब, ये सब किस किसने लिखी होंगी, किसने बनाई होंगी, तो ये सारी व्यवस्था भगवान कहते हैं ये सब कुछ व्यवस्था मैंने ही करी है। देश, काल, फल, किसको कैसा फल मिलेगा, कौन किस चीज़ का अधिकारी है, तो भगवान कहते हैं इन सब की व्यवस्था भी मैंने गुण और दोष के उसके अंदर अंडर इसलिए कर दी है कि लोगों के कर्म करते हुए उनको उल्लंघन करने की प्रवृत्ति ना हो और मर्यादा भंग ना हो। जैसे किसी वस्तु की शुद्धि या अशुद्धि में शंका होने पर ब्राह्मणों के वचन से वह शुद्ध हो जाती है, नहीं तो अशुद्ध रहती है। जैसे पुष्प जल छिड़कने से शुद्ध और सूंघने से अशुद्ध हो जाता है, उसी समय पका भोजन शुद्ध है और बासी अशुद्ध माना जाता है। बड़े सरोवर और नदी आदि का जल शुद्ध है और छोटे गड्ढों का अशुद्ध माना जाता है। अनाज, लकड़ी, हाथी दांत, मधु, नमक, तेल, सोना, घड़ा आदि, मिट्टी आदि के बर्तन हवा लगने से, आग में तपने से, मिट्टी लगाने से या जल से धोने से ही शुद्ध हो जाते हैं। स्नान, दान, तपस्या, संस्कार, कर्म और मेरे स्मरण से चित्त की शुद्धि होती है। कहीं कहीं तो गुण दोष हो जाता है और दोष गुण बन जाता है। जैसे गृहस्थों के लिए अपनी पत्नी का संग पाप नहीं है, परंतु सन्यासी के लिए पाप है। जो लोग पहले से ही पतित हैं उन्हें पाप क्या लगेगा, परंतु श्रेष्ठ पुरुषों के लिए ऐसा कोई भी कर्म पाप ही तो है। इसमें संदेह नहीं कि संसार के विषय भोगों में मनुष्य जन्म से ही आसक्त है। ऐसे लोग रंग बिरंगे पुष्पों के समान स्वर्गादि लोकों को भी को ही सब कुछ समझ बैठते हैं। उन्हें अंत में देवलोक, पितृलोक आदि की ही प्राप्ति होती है। मनुष्य वहाँ के भोगों के लिए अनेकों प्रकार के संकल्प कर लेते हैं और जैसे व्यापारी अधिक लाभ की आशा से मूलधन ही खो बैठता है, वैसे ही वो भी मेरी भक्ति खो बैठते हैं। वे जब इस प्रकार की मीठी मीठी बातें सुनते हैं कि हम लोग इस लोक में यज्ञों के द्वारा देवताओं का यजन करके स्वर्ग में जाएंगे और वहाँ दिव्य आनंद भोगेंगे, उसके बाद जब फिर हमारा जन्म होगा तब हम बड़े कुलीन परिवार में पैदा होंगे, हमारे बड़े बड़े महल होंगे और हमारा कुटुंब बहुत सुखी और बहुत बड़ा होगा। तब उनका चित्त शुद्ध हो जाता है, तब उनको मेरे संबंध में बातचीत भी अच्छी नहीं लगती है। तो आज भगवान ने बहुत अच्छे से समझाया कि किस प्रकार से भगवान आ, हम हम जो इंसान हैं वो एक अलग ही दुनिया बनाकर जी रहे होते हैं, मगर भगवान के तरीके से अगर हम जीना शुरू करें तो ये लाइफ सचमुच में इतनी टफ नहीं है जितनी टफ हम लोगों ने अपने आप इसको बना दिया है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये आज की बातें अच्छी लगी होंगी और इसमें से अगर हम थोड़ा भी ग्रहण कर लेते हैं, अपने अंदर थोड़ा सा भी बदलाव अगर हम ला सकते हैं तो ये हमारे लिए बहुत अच्छा होगा। और अब समय है विष्णु कोश का। आज मैं आपको ऋषभ देव के बारे में बताऊंगी और यज्ञ पुरुष के बारे में बताऊंगी। ऋषभ देव भी भगवान के अवतारों में से एक अवतार हैं और जो यज्ञ पुरुष हैं वो तो हम जानते हैं कि भगवान नारायण के ही अवतार हैं। तो ऋषभ देव कौन थे? ऋषभ देव कौन थे? ऋषभ देव जो ब्रह्मा जी के जो शरीर का विभाजन हुआ था, SwambhuManu और शतरूपा उनके शरीर से विभाजित होकर दो स्त्री पुरुष का जोड़ा निकला था। तो जो SwambhuManu और शतरूपा थे उनके मैंने आपको काफ़ी बार बताया कि उनके पांच उनके बालक थे, दो पुत्र थे और उनके तीन पुत्रियां थीं। तो जो दो पुत्र थे उसमें से एक पुत्र था प्रियव्रत। प्रियव्रत जो था, प्रियव्रत का विवाह हुआ था बहिष्मती से। प्रियव्रत और बहिष्मती के दस संतान हुई थी। उन दस संतानों में से एक जो थे राजा आग्निध्र थे। फिर आग्निध्र का, का जो पुत्र हुए थे वो राजा नाभि हुए थे और राजा नाभि के ही जो पुत्र थे वो ऋषभ देव थे, जो भगवान के नौवें अवतार हैं। एक और साथ में मैं आपको ये भी बता देता हूँ, ऋषभ देव जो हैं, ऋषभ देव की जो पत्नी थी उनका नाम जयंती था और ऋषभ देव के जो पुत्र हुए थे वो भरत हुए थे। भरत के नाम पर ही हमारे देश का नाम भारतवर्ष पड़ा था। दूसरा जो जो भगवान जो यज्ञ पुरुष का अवतार है, जो इसके स्वयंभुव मनु और शतरूपा की एक पुत्री थी आकुति। आकुति का विवाह रुचि प्रजापति से हुआ था। तो आकुति और रुचि प्रजापति के ही स्त्री और पुरुष का जोड़ा उत्पन्न हुआ था। मतलब जुड़वा जो बच्चे जो हुए थे वो स्त्री और पुरुष हुआ का जोड़ा हुआ था। वो जो जोड़ा था वो लक्ष्मी और नारायण भगवान ही थे। तो उन्होंने जो लक्ष्मी जी का रूप था उन्होंने उसका नाम दक्षिणा रखा था और जो नारायण थे वो यज्ञ पुरुष थे। और ये जो यज्ञ पुरुष हैं ये भगवान नारायण का ही आठवां अवतार है। फिर उसके बाद फिर दक्षिणा और जो यज्ञ पुरुष हैं इनकी जो आगे संतानें हुई थी वो उनके बारह जो पुत्र हुए थे वो सभी स्वयंभुव मनु मनवंतर में तुषित नाम के देवता हुए थे। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का आपको ये विष्णु कोश भी अच्छे से समझ आया होगा। और जितनी जिस तरीके से मेरे एपिसोड्स चल रहे हैं और ये मुझे लगता है कि बहुत बहुत हमको बहुत अच्छा सा ज्ञान मिलता जा रहा है। तो मेरी कोशिश हमेशा से ये रही है कि मैं अपने व्यूअर्स तक वो सब चीज़ें पहुंचाऊं जो हमारे सचमुच में जानने योग्य हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज का एपिसोड आपको अच्छा लगा होगा। अपने नेक्स्ट एपिसोड में दोबारा आपसे मिलती हूँ। तब तक के लिए हरे कृष्णा।